हेलो एवरीवन, तो मैं आज फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग शॉर्ट स्टोरी। तो शुरू करते हैं। तो ये जो स्टोरी है एक Hunter और Rabbit की है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो स्टोरी है किसके बारे में है। तो कहानी जो है ये एक शिकारी के और खरगोश के बारे में है। तो ये जो शिकारी है ये बहुत ही क्रूअल है, यानी कि बहुत ही निर्दयी है, ये किसी पर भी दया नहीं करता है। ये जो है रैबिट को पकड़ता है, उसकी ये हैबिट है कि वो रैबिट को पकड़ता है और उनको, उनका जो मीट होता है उसका यूज फीस्ट के लिए करता है। तो शुरू करते हैं, देखते हैं कि ये जो Hunter है इस रैबिट के साथ वह क्या करता है और रैबिट के साथ जो करता है उसके बाद उस Hunter के साथ क्या होता है। तो शुरू करते हैं। तो स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो इस स्टोरी के थ्रू आप जो है बहुत सारे न्यू वर्ड सीखेंगे जिन्हें आप अपनी डेली इंग्लिश में यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से इंग्लिश से हम हिंदी में ट्रांसलेट करके पढ़ते हैं तो वो भी जो है आप स्टोरी के थ्रू सीख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। तो ये जो स्टोरी है इसका टाइटल है the Hunter and the Rabbit. Hunter यानी कि शिकारी को कहते हैं Hunter, जो कि शिकार करता है एनिमल्स का, एंड the Rabbit और रैबिट कहते हैं खरगोश को। Once a cruel hunter used to catch rabbits. Once एक बार जो है यानी कि एक समय की बात है, अ क्रूअल, क्रूअल का मीनिंग होता है निर्दयी, जिसके अंदर दया ना हो। Hunter, Hunter मीन्स होता है शिकारी, जो कि बर्ड्स का, पक्षियों का और जानवरों का शिकार करता है। यूज्ड टू किया करता था यानी कि कैच पकड़ा करता था। कैच मीन्स होता है पकड़ना। रैबिट्स, रैबिट्स खरगोशों को। एक बार की बात है कि एक निर्दयी शिकारी रैबिट्स को पकड़ा करता था। And feast upon their meat. Feast means होता है दावत देना, यानी कि किसी को भी खाना खिलाना। अपॉन देयर मीट उनके मीट की, यानी कि जो खरगोश होते थे वो उन्हें पकड़ा करता था और उनके मीट की यानी कि मांस की दावत दिया करता था। One day he caught a rabbit. One day एक दिन, ही कॉट उसने पकड़ा, कैच की यहाँ पर ये पास्ट फॉर्म है, कॉट यानी कि पकड़ा, अ रैबिट एक खरगोश को। एक दिन उसने एक खरगोश को पकड़ा। And holding him by his ears. Holding, hold means होता है पकड़ना, तो यहाँ पर होल्डिंग हिम और वो जो है पकड़ते हुए बाय हिज ईयर्स उसे उसके कानों से, यानी कि उसने जो है खरगोश के कानों को पकड़ लिया और उसे पकड़े हुए स्टार्टेड फॉर होम और चल दिया कहाँ पर, होम घर की तरफ। और खरगोश के कानों को पकड़कर उसे लटकाते हुए अपने घर की तरफ स्टार्टेड चल दिया, यानी कि घर की तरफ चलना उसने शुरू कर दिया। ऑन द वे होम घर के रास्ते में, यानी कि ऑन द वे होम घर जाते हुए वे रास्ते में, the hunter met a saint. Hunter जो शिकारी था, मेट मिला, यहाँ पर मीट की पास्ट फॉर्म है मेट, मिला अ सेंट एक साधु से, सेंट कहते हैं साधु को।
रास्ते में घर जाते हुए शिकारी एक साधु से मिला। The saint asked the hunter to free the rabbit. Saint साधु ने आस्क्ड कहा किससे? Hunter से। साधु ने शिकारी से कहा टू फ्री आज़ाद करने के लिए the rabbit खरगोश को। जो खरगोश उसने पकड़ा था उसे फ्री करने के लिए साधु ने उस शिकारी से कहा and get blessed for the good deed, और उसके इस गुड डीड, गुड यानी कि अच्छा, डीड कहते हैं कार्य को, और उसके इस अच्छे कार्य के लिए उसे ब्लेस्ड आशीर्वाद भी दिया। The hunter not only refused but also decided to cut the throat of the rabbit. लेकिन जो शिकारी था, Hunter यानी कि शिकारी ने नॉट ओनली ना केवल रिफ्यूज्ड इनकार कर दिया, रिफ्यूज यानी कि इनकार करना, ना केवल इनकार कर दिया बट ऑल्सो बल्कि उसने क्या किया, डिसाइडेड निर्णय किया, क्या करने का, टू कट काटने का, द थ्रोट गला, ऑफ the rabbit खरगोश का। शिकारी ने ना केवल इनकार किया बल्कि उस रैबिट के थ्रोट को काटने का निर्णय किया। देन तभी, एंड देयर वहीं पर, मर्सीलेसली, मर्सीलेसली कहते हैं क्रूरता से, right before the saint, right before बिल्कुल सेंट संत के सामने। उस शिकारी ने ना केवल इनकार किया बल्कि उस खरगोश के गले को बिल्कुल वहीं और तभी उस संत के सामने काटने का निर्णय लिया। He took out a sharp knife from his bag. He took out, took out का मीनिंग होता है निकाला, अ शार्प एक तेज धार, शार्प का मीनिंग होता है तेज धार, नाइफ चाकू, फ्रॉम हिज बैग अपने बैग से, उसने जो है अपने बैग यानी कि थैले से एक तेज धार के नाइफ चाकू को बाहर निकाला। बट लेकिन when he tried to cut the rabbit's neck, लेकिन जब उसने ट्राइड कोशिश की, टू कट काटने की, द रैबिट्स खरगोश की नेक गर्दन को, लेकिन जब उसने खरगोश की गर्दन को काटने की कोशिश की, the knife slipped from his hand and fell on his foot. And the knife जो नाइफ था चाकू, स्लिप्ड फिसल गया, फ्रॉम हिज हैंड उसके हाथ से, एंड फेल ऑन और गिर गया, हिज फुट उसके पैर पर। जो चाकू था स्लिप्ड फिसल गया, चाकू उसके हाथ से फिसल गया और उसके पैर पर गिर गया। सीवियरली इंजरिंग हिम, और उसे सीवियरली यानी कि गंभीर रूप से इंजरिंग घायल कर दिया। He instantly cried out in pain. Instantly, instantly का मीनिंग होता है तुरंत, और वो जो है तुरंत ही क्राइड आउट चिल्लाया, इन पेन दर्द में। जैसे ही चाकू उसके हाथ से फिसलकर उसके पैर पर गिरा तो उसके जो है चोट लग गई और वो तुरंत ही दर्द में चिल्लाया। एंड रिलीज्ड द रैबिट, और रिलीज्ड छोड़ दिया, द रैबिट खरगोश को, और उसने जो है खरगोश को छोड़ दिया। The hunter paid the price for his sins. Sins कहते हैं पाप को, यानी कि अपने पापों के लिए Hunter ने अपने पापों का प्राइस मूल्य पेड चुकाया।
प्राइस कहते हैं मूल्य को, पेड मीन्स चुकाया। तो शिकारी ने जो है अपने किए गए पापों का मूल्य चुकाया। Since his foot was very badly injured he could not walk properly. जैसा कि his foot, उसका पैर जो है बहुत ही बैडली, बुरी तरीके से इंजर्ड, घायल था। He could not walk properly, वो जो है अच्छे से यानी कि अब ढंग से नहीं चल सकता था। And became unfit to hunt ever again, और अब जो है वो कभी भी अपने जीवन में दोबारा शिकार करने के लिए अनफिट हो गया था, यानी कि अयोग्य हो गया था, अब वो शिकार नहीं कर सकता था। So the moral of this story is be sensitive to the pain of others, कि दूसरों के दर्द के प्रति यानी कि दूसरे लोगों के दर्द के प्रति संवेदनशील हो, दूसरे लोगों के दर्द के प्रति हमें संवेदनशील होना चाहिए, यानी कि दूसरे की समस्या को, दूसरे के दर्द को महसूस करना चाहिए। जैसा कि हमने इस कहानी में देखा कि जो Hunter था वो दूसरे एनिमल्स के दर्द को कभी भी नहीं समझता था, उनकी प्रॉब्लम्स को नहीं समझता था और उनको जो है किल कर देता था। इसीलिए उसके साथ वही हुआ जो वह दूसरे जानवरों के साथ करता था। इट मीन्स उसे उसके पापों की सज़ा मिल गई। आई होप आपको जो है ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। आपने जो है इसमें नए नए वर्ड्स भी सीखे होंगे जिन्हें आप जो है अपने लिए अपने डेली यूज़ में यूज़ कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसी ही एक और इंटरेस्टिंग शॉर्ट स्टोरी के साथ। For more such interesting stories please subscribe our channel and press the bell icon for the latest notifications. Thank you.